Welcome to history online ICSE और ISC की एक ऑफिशियल वेबसाइट में न्यू सर्कुलर आया है और उस सर्कुलर में मेनली रिवाइज्ड जो डेट शीट है वो पब्लिश हुआ है। डेट शीट पब्लिश हुआ था और उसके बाद ये रिवाइज्ड डेट शीट जो है वो अभी अवेलेबल है। ऑफिशियल वेबसाइट में जाके देख सकते हो कहाँ पे डेट जो है वो चेंजेस आया है। ICSE ISC का जो एग्जामिनेशन है क्या चेंजेस आया है वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ क्या इंस्ट्रक्शंस में भी क्यों चेंजेस आया वो भी डिस्कस करेंगे। तो सीधा फुल वीडियो। तो डेट शीट पब्लिश होने के बाद मैंने नोटिस किया, झूठ नहीं बोलेंगे, कोई यूट्यूब वीडियो से ही मुझे पहले पता चला कि जो ईद है उसी डेट पे पड़ गया था एक board examination ISC examination paper two English का। लेकिन वहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाया, उसमें बोला था कि चेंज हो सकता है ये जो डेट, लेकिन मैं वहाँ पर कंफर्म न्यूज जो है वो नहीं दे पाया था। लेकिन अभी ऑफिशियल वेबसाइट में ये रिलीज हो गया है, यहाँ पे देख सकते हो लिखा हुआ है revise time table for ICSE ISC 2021 has been published, so you can check. So यहाँ पे revise time table for ICSE 2021 और IC ICSE 21 और IC 2021। सो मेनली यहाँ पे डेट शीट मेरे सामने है और ये मेनली इंस्ट्रक्शंस है। क्या इंस्ट्रक्शंस में भी कुछ चेंजेस है वो बाद में डिस्कस करते हैं, इससे पहले थोड़ा देख लेते हैं कि कहाँ पे डेट चेंज हुआ है। बात करें अगर ICSE की, तो ICSE का जो थर्टींथ मई को जो एग्जाम था, जो कि ईद है, थर्टींथ मई का जो एग्जाम था इकोनॉमिक्स ग्रुप टू इलेक्टिव, वो अभी होगा फोर्थ मई से। इसका मतलब बोर्ड एग्जामिनेशन फिफ्थ मई नहीं फोर्थ मई से शुरू हो रहा है। तो इकोनॉमिक्स ग्रुप टू इलेक्टिव जो है वो फोर्थ मई से होगा, फोर्थ मई में होगा थर्टीन मई के सिवा। और मेनली जो है आर्ट पेपर टू जो फिफ्टींथ मई को होना था वो जाके ट्वेंटी सेकेंड मई को होगा, ट्वेंटी सेकेंड मई। और ये जो फिफ्टींथ मई का एग्जामिनेशन है वो पोस्टपोन्ड होके ट्वेंटी सेकेंड में चला चला गया। और अगर बात करें ISC की, ISC का ये इंस्ट्रक्शंस है, बाद में आता है, पहले देखते हैं कि डेट में क्या चेंजेस आया। तो फर्स्टली यहाँ पे दिखा रहा है कि जो थर्टीन को पेपर था इंग्लिश पेपर टू ISC 2021 का, वो थर्टीन का पेपर वो पहले आ गया, इसका मतलब फोर्थ मई से आ गया है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए ये बोल सकते हैं थोड़ा सा बुरी खबर ही है, क्योंकि आ, कुछ कुछ दिन बाद था इंग्लिश पेपर टू, लेकिन अभी फोर्थ में फर्स्ट एग्जाम जो होगा वो वो होगा इंग्लिश पेपर टू। तो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा प्रेशर तो स्टूडेंट्स के ऊपर आ ही गया। और उसके साथ साथ जो नेक्स्ट एग्जाम के बारे में बात करेंगे, फिफ्टींथ मई की जो एग्जाम है होम साइंस पेपर वन, वो मेनली ट्वेंटी सेकेंड को चेंज हो गया, पोस्टपोन्ड हो गया है। तो मेनली ये था डेट्स चेंज जो इस जिसमें आया है। अगर बात करें इंस्ट्रक्शंस की, तो इंस्ट्रक्शन में कोई चेंजेस नहीं है। क्वेश्चन पैटर्न की अगर बात करें तो वो भी अभी तक कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है, अगर आएगा तो वीडियो लेके ज़रूर आएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आते हैं कोई नया वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में।